तो देखिए दोस्तों, यहाँ होगा भाई, यहाँ पर हमारा माइनस लग गया है इन्वर्टर का ये, और यहाँ पर हमारा ये फेस आ गया है। ये मतलब गर्म तार हो गया हमारा प्लस, और ये आ गया हमारा माइनस। अब हमने इसके इन्वर्टर के 48 वोल्ट के कनेक्शन कर रखे हैं। तो देखिए ये हमारा यहाँ से प्लस हमारा यहाँ से माइनस में जा लिया, और फिर यहाँ से प्लस आया, प्लस यहाँ से फिर हमारा माइनस में जा लिया, और फिर ये प्लस यहाँ से हमारा माइनस में आ गया। तो इस तरीके से हमारे ये 48 वोल्ट के कनेक्शन हो गए हैं। तो 48 वोल्ट के हमारे कनेक्शन, ये देखिए ध्यान से, ये हमारा माइनस है, ये माइनस की लीड जो है हमारी, देखो ये सोलर में आ गई, इसमें इन्वर्टर में आ गई है, और ये हमारा जो रेड कलर का तार दिख रहा है ये हमारा प्लस है, ये प्लस यहाँ से इसमें आ गया। इसके बाद जैसे हमारे माइनस में यहाँ लगा है तो ये हमारा प्लस हो गया, ये देखिए प्लस यहाँ से माइनस में आ गया, और फिर ये प्लस यहाँ से हमारे तीसरे बैटरी में माइनस में आ गया, फिर ये प्लस यहाँ पर माइनस में आ गया। तो इस तरीके से हमारे इस बैटरी के अड़तालीस वोल्ट के कनेक्शन हो गए हैं। तो यहाँ पर हमारे सोलर के तार लगे हैं, ये वाले हमारे सोलर के हैं और ये हमारा लोड के हैं। एमसीबी मैंने आपको दिखाई दी है, ये देखिए आपको यहाँ पे सब कुछ दिखाएगा। ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट हो चुके हैं, टाइम दिखा रहा है आपको। अब वोल्ट दिखाएगा, वोल्ट कितने आए हुए हैं इसके,
वोल्टेज छप्पन।
देखिए। यहाँ पर ये हमारा सोलर काम कर रहा है, ये आप देख पा रहे हैं जल बुझ हो रहा है, ये सोलर हमारा काम कर रहा है। यहाँ पर इन्वर्टर के आगे यहाँ पर जो कोई फॉल्ट होगा तब ये लाइट जलेगी इसकी, ये बैटरी लो पे जलेगी, और ये यहाँ से इसका ऑन ऑफ है इन्वर्टर का। छिहत्तर वोल्ट आ रहे हैं इस टाइम, वोल्ट भी अच्छा है क्योंकि हमारे पास यहाँ पर लगभग चार हजार वाट के करीब हमारा यहाँ पर लोड लगा हुआ है, सोलर प्लांट लग रहा है हमारा। तो ये 48 वोल्ट का इन्वर्टर है।
अड़तालीस और वो कितना काट रहा?
ये देखिए हमारे पर यहाँ पर 20 प्लेटें लगी हुई हैं, जबकि हमने दो जगह बांट दी हैं इसको। एक सोलर हमारा है, एक लाइन हमारी इस पर आ गई सोलर पे, ये देखिए, और एक इस पे से ही हमने दो दूसरा इन्वर्टर दिया है। ये देखिए यहाँ पे आ जाइए, एक इन्वर्टर बैटरी हमारा यहाँ पर लगा है पाँच केबी का, ये भी 48 वोल्ट है, आपको दिखाया छप्पन वोल्ट दे रहा है वहां पर। यहाँ पर देखिए सतहत्तर हो चुके हैं। इसका भी बिल्कुल सेम वही है, लिफ गार्ड का इन्वर्टर है हमारा ये। इसके भी हमने जो है कनेक्शन इसी तरीके से कर रखे हैं। ये देखिए, ये देखिए हमारा प्लस है ये, ये देखिए प्लस का तार हमारा, ये देखिए प्लस लग रहा है हमारा ये, ये और ये हमारा माइनस है जो कि ठंडा तार लगा हुआ है।
ये माइनस से हमारा प्लस में आ गया है, ये देखिए प्लस। इसके बाद इसका जो है माइनस, इसमें प्लस आ गया है और फिर इसमें ये माइनस से यहाँ पर प्लस में जा ले।
से प्लस।
तो इसी तरीके से अड़तालीस वोल्ट का हमने कनेक्शन कर रखे हैं। लुमिनस कंपनी का ये हमारा बैटरी है और लिफ्ट गार्ड का हमारा ये इन्वर्टर है। और ये देखिए ये वायरिंग गई हुई है, ये देखिए ये हमारा गर्म तार है इसका और ये हमारा ठंडा तार है। तो ये देखिए जैसा आवाज़ ले पा रहे हैं, जब इन्वर्टर थोड़ा गर्म आ जाता है तो पंखा खुद ही ऑटोमेटिक चल जाता है। तो इस तरीके से इसके कनेक्शन किए गए हैं। ये हमने आउटपुट निकाल दी है इसकी, ये हमारी आउटपुट है और इसकी इनपुट हमने बाहर नहीं निकाल ली है। एमसीबी का गुट का। हेलो गाइस, के सम आपका दोस्त अलीम खान। गाइस ये देखिए ये हमारा इन्वर्टर है पाँच के बी का। तो इसके अंदर जो कनेक्टर दिए गए हैं इसमें सब कुछ लिखा हुआ है, आप समझ सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं, ये जो एमसीबी है हमारी, इस पे लिखा मेंस, तो ये हो गई हमारी जो बाहर से लाइट आएगी ये उसकी एमसीबी है। और उसके बाद आ गई ये लोड, लोड वाली हो गई हमारी जो घर के अंदर की जाएगी, जो हमारे घर के अंदर सप्लाई जाएगी ये उसकी हो गई। उसके बाद ये आ गई हमारे पास पीवीसी। पीवीसी मतलब होगा पीवीसी पैनल, जो हमारे सोलर लगा हुआ है उसके एमसीबी ये है। और ये हो गई हमारे दोनों एमसीबी बैटरी की, ये लिखा बैटरी एमसीबी। इसके बाद कनेक्टर पर आ जाते हैं, ये लिखा पी, पी से मतलब फेस हो गया, एन से न्यूट्रल हो गया। तो अब ये जो आ गया ये हमारे बिजली के मेन तार हैं यहाँ पर। ये देखिए जो रेड कलर का तार हमें दिख रहा है यहाँ पर, जिस पर पी लिखा हुआ है वो हमारा फेस हो गया, और जिस पे एन लिखा हुआ है ये हमारा न्यूट्रल हो गया है। इसी तरीके से ये हो गया हमारे जो बाहर से बिजली के तार, अगर हमें चार्जिंग देनी है, ये जो हमारे दो गुटके खाली पड़े हैं इसमें हम चार्जिंग दे सकते हैं। तो अगर हमारे पास बारिश आ रही है तो हम इसमें बिजली दे के अपने बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। उसके बाद ये आता है लोड। लोड का मतलब होगा जो हमारे मकान के अंदर जो सप्लाई चल रही है तो हमारी वो इससे चलेगी। तो ये देखिए ये हमारे लोड के हमने तार निकाल दिए हैं इसमें। ये भी हमने पी पे फेस डाला है और एन पे न्यूट्रल डाला है। तो ये थोड़ा ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं, क्योंकि इससे होता क्या है, घर के अंदर अगर हमारा मानने बात है मकान के अंदर करंट आ रहा है और करंट वो आ रहा है न्यूट्रल उसमें फेस में, तो हम वहाँ से तार चेंज करने के बाद न्यूट्रल में चला गया तो हमारा करंट नहीं लगेगा। तो इसलिए ध्यान सबसे रखने वाली चीज़ें ये हैं कि हमें न्यूट्रल पे ही काला तार बांधना है। इसके बाद ये देखिए हमारा जो आया पीवी, पीवीसी का मतलब होगा प्लस, प्लस पे आ गया हमारा रेड कलर का तार और माइनस, माइनस पे आ गया हमारा ब्लैक कलर का तार। इसी तरीके से बैटरी के तार जो हमारे रहेंगे ये, ये हमारी इसमें जो वायर लगी हुई है ये हमारी बैटरी की है। इसमें भी जो है, ये देखिए ये माइनस, ये सामने जो माइनस आ रहा है इस पर हमारा ब्लैक कलर का तार आ गया है और प्लस पे हमारा लाल तार, लाल कलर का आ गया। अगर आप लोग इन चीज़ों को नहीं समझते तो आप सीधा देखिए, जो अंदर रेड कलर की टेप लगी हुई है वो हमारे गर्म तार होगा और जो ब्लैक कलर की तार लगी हुई है वो हमारा ठंडा होगा। तो इस तरीके से अगर आप ये समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसको इस चीज़ से भी चेक कर सकते हैं। और यदि फिर भी आपके समझ में नहीं आ रहा है तो आपकी डिस्प्ले पे जो नंबर दिख रहा है आप इस पर मुझे कॉल कर सकते हैं, मैं आपको पूरी पूरी आपकी हेल्प करूंगा।
आपको दिखा दिए जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से इसके कनेक्शन कंप्लीट किए गए हैं। ये अड़तालीस वोल्ट के हमारे पाँच के के दो इन्वर्टर रखे हैं, एक हमारा इस पर रखा है और एक इस कमरे में रखा है। हमने दो भाग में इसको किया है। सोलर प्लांट हमारा वो लगा हुआ है, ये देखिए इसमें हमारी बीस प्लेटें लगी हुई हैं इसमें। ये हम खेड़ा गांव में लगा रहे हैं, टंकी के पास। तो सेम, बिल्कुल सेम वोल्ट निकल रहे हैं इसके हमारे पास।
आप एक बात बताओ।